एडवेंचर स्पोर्ट्स में से एक है रिवर राफ्टिंग। रिवर राफ्टिंग का नाम सुनते ही हमारे मन में पानी की लहरे शोर करने लगती है। पानी की लहरों के बीच गोति लगाना और एडवेंचर फील करने का मौका देती है रिवर राफ्टिंग। लेकिन river rafting को आप enjoy करें और ये experience यादगार हो सकें इसके लिए आपको कुछ सावधानियों को भी बरतने की जरूरत है खास कर अगर आप पहली बार ये adventure experience करने जा रहे हैं तो चलिए बताते हैं सही कपड़े पहने राफटिंग पर जाने के लिए cotton कपड़े ना पहने इसकी जगह dry fit टी शिर्ट्स, pants, swimsuit या gym wear पहनना चाहिए पैरों में चपल या flip-flop की जगह sturdy footwear पहने जो slippery ना हो गाइट की बातों को ध्यान से सुने राफटिंग के दौरान गाइट के निर्देशों को अच्छे से सुने और follow करें राफटिंग शुरू होने से पहले और उसके दौरान गाइट कई ज़रूरी बाते बताता है जिसे follow करके आप river राफटिंग को और अच्छी तरह से enjoy कर पाएंगे राफटिंग के दौरान सेफटी के लिए दी गई लाइफ जैकेट और हलमेट को जरूर पहने अगर राफटिंग के दौरान तेज लहरों में आपकी बोट पलट जाती है तो हलमेट आपको चोट लगने से बचाएगा तो वहीं लाइफ जैकेट पानी में तैरनी में आपक मदद करेगा अच्छे से पैडल यानि चबू चलाएं गाइट की कहने के अनुसार ही पैडल चलाएं पैडल की मदद से बोट को बहतर बहाव मिलता है ड्राफ्टिंग के पहले गाइट आपको पैडल का हैंडल पकरने और चलाने का सही तरीका बताते हैं जिने फालो करने से नाओ चलाने में आपको ज़्यादा ताकत नहीं लगानी पड़ती है पैनिक ना करें पानी की तेज लहरों के कारण कई बार बोट पलट जाती है या कोई साथ ही किर जाता है ऐसे में पैनिक ना करें इससे एक्सिडिन का खत्रा बढ़ सकता है इसलिए जब भी कभी आप र